हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे सबसे पहले चार्ट पे आना चाहेंगे। अब यहाँ पे आपको ग्रीन और रेड कैंडल दिख रहा होगा, तो यहाँ पे हम ग्रीन कैंडल पे फोकस करेंगे। क्यों फोकस करें वो आपको बाद में समझ में आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको इस वाले ग्रीन कैंडल फोकस करना और इस वाले ग्रीन कैंडल पे फोकस करना। जब भी आपको इस तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिले तो इसके बेसिस पे आप बाय पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, आप बाय साइड की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे इस तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिले या फिर उसके बाद जो इस तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, इन दोनों ग्रीन कैंडल के बेसिस पे क्या करेंगे आप, बाइंग नहीं करेंगे। इस तरह ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो यहाँ पे आपको बाइंग अवॉइड करना है। अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि हमें कौन से ग्रीन कैंडल को देख के बाई करना और कौन से ग्रीन कैंडल को देख के बाई नहीं करना, ये हम कैसे डिसाइड करेंगे? ये डिसाइड कर पाना बहुत मुश्किल है। तो इस वीडियो में आपको यही क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। आपके मन में जो भी क्वेश्चन है और जो भी डाउट है उसका आंसर हम वीडियो के रूप में लेके आते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कौन से ग्रीन कैंडल को देख के आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना, यानी किस ग्रीन कैंडल के बेसिस पे आपको बाइंग पोजीशंस नहीं लेना है। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। चलिए इसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया था, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं GREEN CANDLES जहां बाइंग नहीं करना है, यानी ग्रीन कैंडल जिसको देख के आपको बाइंग अवॉइड करना है। तो यहाँ पे आपको five type of green candlestick दिख रहा होगा, कुछ जाना पहचाना होगा, कुछ नया टाइप हो सकता है, लेकिन इन सबको आपने चार्ट पे जरूर देखा होगा। और ये पांच कैंडल जब भी आपको दिखे, चाहे सपोर्ट लेवल के पास हो या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास हो, क्या करना है यहाँ पे आपको बाइंग अवॉइड करना है। इन सारे पांच GREEN CANDLESTICK के बेसिस पे बाई साइड की तरफ नहीं जाना। अब क्यों नहीं जाना, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करते हैं, फिर हम चार्ट पे चलेंगे और इन तरह के फाइव कैंडल स्टिक को हम चार्ट पे भी देखेंगे कि क्या जो मैं बता रहा हूँ वो सही है या नहीं है। अगर आप स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बने रहना चाहते हैं तो आपको एक काम करना होगा, किसी पे ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना होगा, चाहे मैं हूं चाहे कोई हो, आपको खुद से चेक करना है कि जो मैं बता रहा हूं सही है या नहीं है, उसको वेरीफाई करना है। कई बार हो सकता है कि मेरा कॉन्सेप्ट भी गलत हो, जो हमें सही लग रहा वो आपके एंगल से गलत हो, तो वो आपको चेक करना है कि जो मैं बता रहा हूँ या कोई भी बता रहा, आप सिर्फ उस पर ट्रस्ट मत कीजिए, आप खुद से सारा कुछ वेरीफाई कीजिए, तब जाके आपको एक बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा और तब जाके वो स्ट्रेटजी या वो तरीका आपको प्रॉफिट बना के देगा। तो यहाँ पे सबसे पहले कैंडलस्टिक के ऊपर यहाँ पे हम बात करते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपके बायर ने मार्केट को कंट्रोल किए हुए है, लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। अब जब सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं उसके बाद क्या होता है, इसके बाद जनरली आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिलता है और मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ जा सकता है। तो एज ए रिजल्ट यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे सेलर्स एक्टिव है तो हम as a safety precautions buying avoid करेंगे, यानी यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे TRAP होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, बायर्स मार्केट कंट्रोल किए हुए लेकिन सेलर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। अब यहाँ पे आपको इस वाले ग्रीन कैंडल पे भी यही हो रहा, सेम टाइप है लेकिन अलग-अलग है। तो यहाँ पे भी वही हो रहा, बायर्स मार्केट को कंट्रोल किए हुए, कैंडल का कलर ग्रीन है मतलब बायर्स का दबदबा है, लेकिन at the same time sellers भी बहुत ज़्यादा फुल्ली एक्टिव है और सेलर्स ने भी अपना दम दिखाया, इसलिए प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया था, ऑल the way आपका इतना ऊपर तक प्राइस गया था और उसके बाद यहाँ से सेलर्स प्राइस को गिरा के क्लोजिंग आपका यहाँ पे दिलवाया है। मतलब जितना बायर्स ने दम दिखाया, लो से देखिए, लो से जस्ट इतना ऊपर क्लोजिंग दिया है, जबकि अगर हम हाई से बात करें तो हाई से बहुत नीचे क्लोजिंग दिया, मतलब यहाँ पे बायर्स का दबदबा है लेकिन सेलर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, सेलर्स ने भी अपना यहाँ पे अच्छा खासा दम दिखाया है। यहाँ पे अब हम तीसरे कैंडल के ऊपर बात करना चाहिए, यहाँ पे क्या कुछ हुआ। अब आप बायर्स और सेलर्स के बीच में जो कैंडल में फाइट होता है उसको आप एक सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। आप यहाँ पे हाई नोट कर लीजिए और लो नोट कर लीजिए और क्लोजिंग पॉइंट नोट कर लीजिए। क्लोजिंग पॉइंट कहाँ से दूर है, अगर हाईएस्ट पॉइंट से क्लोजिंग पॉइंट दूर है मतलब कैंडल कलर कुछ भी हो, मतलब यहाँ पे सेलर्स ने भी अपना दम दिखाया है। और यहाँ पे देख सकते हैं हाईएस्ट और क्लोजिंग पॉइंट दोनों में अच्छा खासा डिफरेंस है, जितना लो और क्लोज में डिफरेंस है उससे ज़्यादा क्लोज और हाई में डिफरेंस है, मतलब यहाँ पे सेलर्स ने भी अच्छा खासा दम दिखाया। मार्केट अभी भी बायर्स के कब्जे में है लेकिन सेलर्स ने भी अपना हथियार उठा लिया, अब वो कभी भी मार्केट को अपने कब्जे में कर सकता है। एज ए रिजल्ट यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे, इन सारे ग्रीन कैंडल पे हम भरोसा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम भरोसा करेंगे तो ये कभी भी हमें बीच मझधार में डुबो सकता है, इसलिए यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे। क्लियर। अब इस वाले कैंडल स्टिक पे, अब यहाँ पे तो आपको लग रहा होगा लो हाई क्लोज। अब देखिए लो और क्लोज के बीच में अच्छा खासा डिफरेंस है और हाई और क्लोज के बीच में भी डिफरेंस है। अब यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ भी दिख रहा है, बायर्स का दबदबा भी है, तो क्या इस ग्रीन कैंडल के बेसिस पे हमें बाई नहीं करना? नहीं करना। यहाँ पे हमें बायर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है, बायर्स भी मार्केट कंट्रोल किए हुए, बायर्स का दबदबा भी है, लेकिन इतना नहीं है कि जिसके बेसिस पे हम क्या कर सके, बाई साइड की तरफ जा सके। अगर यहाँ पे क्लोजिंग यहाँ पे थोड़ा और ऊपर देता, अगर यहाँ पे क्लोजिंग देता और बॉडी साइज इतना होता तो फिर हम बाई साइड की तरफ जा सकते थे। इसमें थोड़ा सा स्ट्रेंथ की कमी थी, थोड़ा और यहाँ पे स्ट्रेंथ अगर हम देखने को मिलता तो इस candlestick के बेसिस पे बाई साइड की तरफ जा सकते थे। लेकिन अगर यहाँ पे क्लोजिंग देता है हाफ पार्ट के आसपास या हाफ पार्ट से थोड़ा सा ऊपर, वन थर्ड कब्जे में होना चाहिए, तभी हम वहाँ उसको कब्जा मानेंगे। अदरवाइज कभी भी मार्केट अपना रूप बदल सकता है, यहाँ पे सेलर्स यहाँ पे कब्जा कर सकते हैं। इसलिए एज ए रिजल्ट इस वाले ग्रीन कैंडल के बेसिस पे भी हम बाई साइड की तरफ नहीं करेंगे, बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। उसके बाद ये वाला कैंडल स्टिक तो सबको पता ही होगा क्या है। ये वाला आपका डोजी कैंडल है। डोजी कैंडल में क्या होता है, बायर्स और सेलर्स इक्वली होते हैं और इसके बेसिस पे हमें बाई साइड की तरफ भी नहीं जाना और सेल साइड की तरफ भी नहीं जाना। इसके बाद जो भी कैंडल का फॉर्मेशन होता है, जो भी मार्केट को टेक ओवर करता है, वो आगे मार्केट को कंट्रोल करता है। तो ये पांच कैंडल स्टिक आपको ध्यान में रखना है, जब भी ये फॉर्म हो, कहीं पे भी फॉर्म हो, चाहे ये सपोर्ट लेवल के पास फॉर्म हो या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म हो, कहीं पे फॉर्म हो, इसके बेसिस पे आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना। बाई साइड की तरफ जाएंगे तो क्या होंगे, अल्टीमेटली TRAP होंगे और यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ेगा। और मोस्टली रिटेल ट्रेडर इसलिए नुकसान में रहते हैं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं रहता है कि कब हमें BUY नही करना। जनरली सब यही खोजते हैं कि हमें कोई बता दे कि कब BUY करना है, लेकिन उससे इंपॉर्टेंट है कि कब आपको मार्केट से दूरी बना के रखना, कहाँ पे BUY नहीं करना, वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप में से सारे लोग प्रॉफिट बनाए होंगे, लेकिन जितना प्रॉफिट होता है उससे ज़्यादा आप लोग नुकसान कर देते हो, इसलिए अल्टीमेटली आप लोग लॉस में रहते हो। और इसलिए हम लोग लॉस अवॉइड करने के ऊपर फोकस करते हैं। एज ए रिजल्ट आपको प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन्हीं सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे वापस से चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं बैंक निफ्टी का डेली चार्ट है। आप बैंक निफ्टी के डेली चार्ट में देखोगे तो इस तरह का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था इस वाले कैंडलस्टिक पे और इस वाले कैंडलस्टिक पे। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ, यहाँ पे देख सकते हैं हाई ये है, लो पॉइंट ये है और क्लोजिंग इसने यहाँ पे दिया, मतलब क्लोजिंग आपका ऑलमोस्ट मिडिल में हुआ है। यहाँ पे बायर्स ने भी अपना दम दिखाया और at the same time sellers ने भी यहाँ पे अपना दम दिखाया है। तो यहाँ पे कैंडल का कलर आपको ग्रीन जरूर देखने को मिल रहा है, लेकिन जो मार्केट है वो पूरा का पूरा बायर्स के कंट्रोल में नहीं है। और जब मार्केट पूरा का पूरा बायर्स के कंट्रोल में नहीं हो तो हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ जाना अवॉइड करेंगे, बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। तो ये कैंडलस्टिक देख के हमें क्या करना, बाई साइड की तरफ नहीं जाना। उसके बाद अगला कैंडलस्टिक के ऊपर बात करते हैं। इसका हाईएस्ट पॉइंट ये रहा, ये आपका क्लोजिंग यहाँ पे दिया और लोएस्ट पॉइंट ये दिया। ये भी आपका क्लोजिंग लगभग हाई और लो के मिडिल में ही दिया, मतलब यहाँ पे सेलर्स का भी दबदबा है, ये आपका सेलर्स का इलाका है और ये आपका बायर्स का इलाका है। अब आप देख लीजिए कि जितना इलाका बायर्स ने कब्जा किया लगभग उतना ही इलाका सेलर्स ने भी कब्जा कर रखा है। तो क्या इसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ जाएंगे? नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स भी अपना प्रेजेंस दिखा रहा है, सेलर्स ने भी अपना हथियार उठा लिया और आने वाले टाइम में सेलर्स भी कब्जा कर सकता है, उसके भी चांसेस दिख रहे हैं। तो यहाँ पे जहाँ पे भी हमें डाउट हो हम क्या करेंगे, बाइंग अवॉइड करेंगे, क्योंकि यही सारा सिचुएशन होता है जहां पे TRAP होने के मैक्सिमम चांसेस होते हैं और यही सारे टाइम पे जो ऑपरेटर्स होते हैं वो मार्केट को TRAP करते हैं। और ऑपरेटर्स कैसे मार्केट में रिटेल ट्रेडर को TRAP करते हैं उसके ऊपर हमने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। उसके बाद हम आगे चलते हैं और यहाँ पे हम कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। दो एग्जाम्पल आपने क्लियर कट यहाँ पे देख लिया है किसके बेसिस पे हमें बाई साइड की तरफ नहीं जाना है। तो यहाँ पे हम वापस से बैंक निफ्टी के ही चार्ट में और यहाँ पे हम अप्रैल मंथ की बात करें, 2022 की बात करें। अब यहाँ पे देखिए जो कैंडल स्टिक के बारे में हमने डिस्कस किया था वो चारों कैंडल स्टिक आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ये वाला कैंडल स्टिक आपको इस तरह का कैंडल स्टिक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये वाला कैंडल स्टिक जब भी दिखे, क्या दिख रहा है यहाँ पे, बायर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर रखा लेकिन सेलर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, यानी मार्केट तो बायर्स के कब्जे में है लेकिन सेलर्स ने भी हथियार उठा लिया और सेलर्स कभी भी मार्केट को अपने कब्जे में कर सकते हैं। इसलिए ये कैंडलस्टिक जब भी दिखे क्या करना है आपको, अब तो आपको आइडिया मिल गया होगा, यहाँ पे बाइंग अवॉइड करना है क्योंकि ऑलरेडी हम इसके ऊपर डिस्कस कर चुके हैं क्यों अवॉइड करना, वो कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आ गया। उसके बाद ये वाला कैंडलस्टिक भी देख सकते हैं। उसके बाद ये वाला कैंडलस्टिक भी आपको जहां देखने को मिले, इसका क्या मतलब है कि बायर्स का स्ट्रेंथ लगभग खत्म हो गया है और सेलर्स ने मार्केट को अपने कब्जे में कर लिया। बायर्स के पास बस छोटा सा इलाका है, बाकी उसके अलावा पूरा का पूरा जो कब्जा है वो सेलर्स का है। और ये कैंडलस्टिक हमें दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ से आपका नीचे साइड की तरफ जा सकता है। अगर इस टाइप कैंडलस्टिक रेजिस्टेंस लेवल के पास बनता है तो आप इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ भी जाना प्रेफर कर सकते हो, लेकिन एक ही कंडीशन है कि एक तगड़ा रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आपको बाइंग नहीं करना, इतना क्लियर कट है। और उसके बाद आपको देखिए इस तरह का कैंडलस्टिक यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है और मैंने क्या बोला था, यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ है और बायर्स का दबदबा भी है, लेकिन उतना नहीं है कि जिसके बेसिस पे यहाँ पे हम क्या कर सकें, बाई साइड की तरफ जा सके। तो अल्टीमेटली यहाँ पे भी हमें बाइंग अवॉइड करना होगा। उसके बाद देखिए क्या कुछ हुआ है, जैसा कि हमारा शक था ये सारा कैंडलस्टिक ग्रीन है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ गया है। और जो भी लोग इन सारे bullish candlestick को देख के पॉजिटिव मोमेंटम बनाए होंगे और बाई साइड की तरफ गए होंगे, वो क्या हो गए, वो यहाँ पे TRAP हो गए, वो यहाँ पे जाल में फंस गए होंगे और उनके बाद मौका नहीं दिया, डायरेक्ट आपका गैप डाउन लिया और मार्केट यहाँ से धड़ाम से नीचे साइड की तरफ गिरा। तो ये आपको जाल बिछाने के लिए कई बार यूज किया जाता है और इन सारे कैंडल को आप एक और नाम दे सकते हैं, TRAP कैंडल, ठीक है, क्योंकि जैसे हम लोग चूहा पकड़ने के लिए चूहादानी डालते हैं और वहाँ पे कुछ रोटी का टुकड़ा डालते हैं, सीधा चूहादानी अगर हम खोल के रख देंगे तो चूहा उसमें कभी नहीं आएगा, वहाँ पे हमें उसको TRAP करने के लिए रोटी का टुकड़ा डालना पड़ता है। और यही सारा कैंडल क्या रहता है, आपके लिए रोटी का टुकड़ा रहता है, जिसको देख के बायर्स के मुंह में पानी आता है, बायर्स यहाँ पे BUY करने को आते हैं और जाल में फंस जाते हैं, अल्टीमेटली अपना पैसा लॉस करके खाली हाथ यहाँ से जाते हैं।
और उसके बाद देखिए मार्केट सेम सिचुएशन में ट्वीट कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए कई बार क्या होता है, कैंडल ब्लेंडिंग का कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा, कई बार आपको ये सारा नेक्ड आई से दिख जाएगा, लेकिन कई बार आपको ये सारा नेक्ड आई से नहीं दिखेगा। इसलिए जो कैंडल ब्लेंडिंग का कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा और इसके ऊपर हमने वीडियो ऑलरेडी बना रखा, नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम इन दो कैंडल को ब्लेंड करके एक साथ समझते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। मार्केट गैप अप लिया है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, उसके बाद रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, यानी दोनों जबरदस्त ग्रीन और जबरदस्त रेड कैंडल का। और यहाँ पे हमें समझ में भी नहीं आ रहा क्या करना। जब समझ में नहीं आता तो जनरली हम लोग कैंडल ब्लेंडिंग का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे करते हैं, मार्केट ओपन हुआ है यहाँ आपका इस लेवल पे और क्लोजिंग दिया है आपका इस लेवल के करीब, और नीचे में छोटा सा टेल है और ऊपर में लंबा सा टेल है। अब देखिए ये आपका किस टाइप का कैंडलस्टिक बना है, इस तरह का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन यहाँ पे इसने किया है, क्लियर कट है। अब यहाँ पे क्या करना है, इस तरह का कैंडलस्टिक अगर बना है तो हमें क्या करना था, बाई साइड की तरफ नहीं जाना था, बाइंग अवॉइड करना था, और ये आपका वो ग्रीन कैंडल बन जाएगा जिसके बेसिस पे आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना, और यहाँ पे कैंडल का कलर भी आपको ग्रीन ही मिलेगा। तो जो भी लोग इसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ जाएंगे क्या होंगे, TRAP में फंसेंगे, क्योंकि मार्केट यहाँ से नीचे गिरा और उनके पास मौका नहीं होगा निकलने का, अल्टीमेटली लॉस ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम कुछ और एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। अब हम यहाँ पे रिलायंस के चार्ट पे आते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमने ऑलरेडी मार्क कर रखा है कि क्या-क्या एग्जाम्पल है, और रेफरेंस के लिए यहाँ पे आप इन सारे कैंडलस्टिक को भी देख सकते हैं जिसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे देखिए पहला आपका ये वाला ग्रीन कैंडल है, यहाँ पे क्या है, बायर्स और सेलर्स का जो स्ट्रेंथ है वो लगभग बराबर है, और यहाँ पे मार्केट बायर्स के कब्जे में नहीं दिख रहा। जब तक मार्केट फुल्ली आपका टू थर्ड बायर्स के कब्जे में ना हो तब तक आपको बाई साइड की तरफ नहीं जाना, और यहाँ पे हमें क्या करना, बाइंग अवॉइड करना है। उसके बाद ये वाला कैंडलस्टिक देख सकते हैं, इस तरह कैंडलस्टिक यहाँ पे देखने को मिल रहा है, और इसके बेसिस पे भी हमें क्या करना, बाइंग अवॉइड करना, बाई साइड की तरफ नहीं जाना। और मैंने बोला भी था कि अगर ये आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास बन रहा है तो आप सेल साइड की तरफ भी जा सकते हैं। देख सकते हैं 2800 रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पे बना है, तो आप इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ भी ईजिली जा सकते हैं। उसके बाद इस तरह कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ है, देख सकते हैं लगभग आपका ये इस टाइप का कैंडल है। अब इसके बेसिस पे भी हमें बाई साइड की तरफ नहीं जाना, और बीच बीच में यहाँ पे क्या हो रहा है, शॉर्ट कवरिंग हो रहा, रेड कैंडल शॉर्ट कवरिंग, फिर गिरावट, फिर शॉर्ट कवरिंग। ये सारा इंडिकेशन ये भी देता है कि मार्केट में शॉर्ट कवरिंग आ रहा है। और इन सारे कैंडलस्टिक के बेसिस पे हमें लिमिटेड अपसाइड मूव देखने को मिलता है, जहां पे मैक्सिमम लोग TRAP होते हैं। तो यहाँ पे आपको TRAP में नहीं फंसना है और इन सारे पॉजिटिव और GREEN CANDLESTICK पे आपको बाइंग अवॉइड करना। तो उम्मीद करते हैं ये यूनिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा और ये आपको मार्केट में ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा और इस तरह का यूनिक कॉन्सेप्ट आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा जो रियल टर्म्स में आपको फायदा पहुंचाता है। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि इस तरह के हम वीडियो रेगुलर बेसिस बनाते रहते हैं और आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं करना है। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह किसी और यूनिक कॉन्सेप्ट को लेके। जय हिंद।